आमतौर पर हम सभी लोग ज़्यादातर वही लैंग्वेज बोलते हैं जिसे हम बचपन से ही बोलते आ रहे हैं। ऐसे में कोई नई लैंग्वेज को बोलना या पढ़ना बहुत मुश्किल होता है। जितने अच्छे से हम अपने नेटिव लैंग्वेज को बोल लेते हैं उतने अच्छे से हम english नहीं बोल पाते हैं। पर दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे आसान तरीके बताऊंगा जिसे फॉलो करने के बाद आप english फ्लुएंटली बोल पाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना और अच्छे से समझना, क्योंकि इस वीडियो में बताए गए सारे टिप्स बहुत ही आसान और इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दो, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों, अभी के टाइम पे हर जगह english लैंग्वेज का यूज़ होता है। स्कूल, कॉलेज, जॉब, बिजनेस, हर जगह english का यूज़ बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में english बोलना और पढ़ना आना अभी के टाइम पे बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि ये एक ऐसा कॉमन लैंग्वेज है जो हर कंट्री के लोग बोलते हैं। आप कहीं भी जाओ, आपको ऐसे लोग ज़रूर मिलेंगे जिन्हें थोड़ी बहुत english तो आती ही है। जब सबको english आती हो और हमें नहीं आती हो तो ऐसे में हम भी सोचते हैं कि काश हमें भी english अच्छे से बोलने आती। हम ट्राई तो करते हैं पर हम बोल नहीं पाते हैं। अगर थोड़ा बहुत बोल भी लेते हैं तो हमें बोलने में गलतियां हो जाती है और फिर सब हमारा मजाक उड़ाने लगते हैं। और मजाक न उड़े इस डर से हम फिर ट्राई करना ही छोड़ देते हैं। लेकिन दोस्तों, अब आपको ऐसा नहीं करना है। इस वीडियो में मैं आपको जो भी बताऊंगा उसे फॉलो करना है और बिल्कुल भी english से नहीं डरना है। दोस्तों, मुझे पूरा भरोसा है कि आप भी english फ्लुएंटली बोलने लग जाएंगे, बस थोड़ी मेहनत की ज़रूरत है। और जब हम धीरे धीरे बोलने लग जाएंगे फिर हमारा कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ जाएगा और फिर हमारे english और भी ज़्यादा इम्प्रूव होने लगेगी। तो चलिए उन सारे टिप्स को एक एक करके जानते और समझते हैं। Tips number five, listening. दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि कोई भी इंसान जन्म लेते ही बोलना शुरू नहीं करता है, पर जैसे जैसे वो बड़ा होता है वो धीरे धीरे टूटी फूटी शब्द बोलने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो जिस एनवायरनमेंट में रहता है वहाँ के लोग किसी न किसी लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं और उस लैंग्वेज को वो बच्चा बार बार सुनता है। इसके कारण उसका ब्रेन वो सारे वर्ड्स को धीरे धीरे आइडेंटिफाई करने लगता है और कुछ महीनों बाद वो बच्चा अच्छे से बोलने लग जाता है। इसीलिए दोस्तों, अगर हम कोई नई भाषा बोलना सीख रहे हैं तो उसके लिए हमें उस भाषा को सुनना बहुत ज़रूरी है। तो आज से ही आप कुछ भी देखो या सुनो तो उसे english में देखने और सुनने का ट्राई करो। मुझे पता है आपको शुरू शुरू में कुछ समझ नहीं आएगा, पर आपको फिर भी ध्यान से सुनना है। जैसे मान लो अगर आप कोई यूट्यूब पे वीडियो देखते हो तो वो english में देखो, अगर कोई ऑडियो बुक या स्टोरी सुनते हो तो उसे english में सुनो। ये सारी चीज़ें आपकी लिसनिंग को इम्प्रूव करेगी।
दोस्तों, अगर आपको ये बहुत हार्ड लगता है तो आप english की शॉर्ट एनिमेशन या कार्टून वाली स्टोरी देख सकते हो। इसकी english आपको आसानी से समझ आएगी। और एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आप कोई english में वीडियो देखो या कोई स्टोरी देखो तो कैप्शन या सबटाइटल को ज़रूर ऑन करके रखना। Tips number four, speaking. दोस्तों, जितना सुनना इंपॉर्टेंट है उतना ही बोलना भी, क्योंकि जब तक हम बोलना शुरू नहीं करेंगे तब तक वो वर्ड्स हमारे जुबां पे नहीं आएगा। जैसे मान लो अगर कोई इंसान गालियां बकता है तो वो सारे निगेटिव वर्ड्स उसकी हैबिट बन जाती है, क्योंकि वो बार बार ऐसे वर्ड्स बोलता है। यानी कि अगर हम अच्छा या बुरा जो भी बार बार बोलेंगे वो हमारी हैबिट बन जाएगी। इसीलिए दोस्तों, हमें हमेशा डेली यूज़ होने वाले english को बोलने का ट्राई करना है। आपको भले ही english बिल्कुल नहीं आती हो, फिर भी आपको हर रोज़ कोई ना कोई वर्ड्स या सेंटेंस को अपने डेली हैबिट में ऐड करना है। मतलब कि आपको हर रोज़ english बोलना है। ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि लोग आपका मजाक उड़ाएंगे या अगर आप गलत बोल दिए तो लोग क्या सोचेंगे। दोस्तों, जिन्हें english आती है वो कभी आपका मजाक नहीं उड़ाएंगे। जो मजाक उड़ाते हैं वो खुद भी कुछ सीखते नहीं हैं। तो ऐसे लोगों को आपको इग्नोर करना है और हर रोज english बोलने की कोशिश करनी है। आप तीन चार दोस्त ग्रुप बनाकर भी एक दूसरे से english में बात कर सकते हैं। इसके अलावा आप मिरर के सामने भी खुद से ही english में बात कर सकते हैं। Tips number three, writing. दोस्तों, सुनना और बोलना तो हो गया, अब बात आती है लिखने की। जिस तरह हम बचपन में हिंदी लिखा करते थे या कुछ भी अपने रीजनल लैंग्वेज में लिखा करते थे, उसी तरह अब हमें कोशिश करनी है english में लिखने की। आपको हर रोज़ कम से कम एक पेज english ज़रूर लिखना है। भले ही शुरुआत में आप एक लाइन भी ना लिख पाओ, लेकिन आपको हर रोज़ ट्राई करते रहना है। अब बात आती है कि आप english में लिखोगे क्या, तो इसका सिंपल सा तरीका है कि आप हर रोज़ जो भी करो उसे रात में english में लिखो कि आज आपने क्या क्या किया, और जो वर्ड्स आपको पता ना हो उसे गूगल पे सर्च करना और फिर लिखना। इस तरह आप हर रोज़ english लिख पाओगे और आपकी प्रैक्टिस भी होती रहेगी। Tips number two, vocabulary. दोस्तों, हम english तभी बोल पाएंगे जब हमें english के वर्ड्स पता होंगे। जितना ज़्यादा हमारे पास वर्ड्स होंगे उतना ज़्यादा हम english बोल पाएंगे। दोस्तों, हम सभी को कुछ ना कुछ तो english के वर्ड्स आते ही हैं, लेकिन हमें और भी ज़्यादा वर्ड्स जानना है। अब बात आती है कि आप इतने वर्ड्स जानोगे कैसे, तो इसका सबसे अच्छा तरीका है कि आपको हर दिन कम से कम पाँच वर्ड्स ऐसे याद करने हैं जिस वर्ड्स के बारे में आप नहीं जानते थे। ये काम आपको हर रोज़ करना है। इसके साथ दोस्तों, जैसे जैसे आप english बोलेंगे आपका वोकैबुलरी उतना ही ज़्यादा बढ़ता जाएगा। Tips number one, grammar. दोस्तों, वैसे तो हम सभी जानते हैं कि ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट है, पर क्या आपको पता है कि जिनको ग्रामर आती भी है फिर भी वो english नहीं बोल पाते हैं, क्योंकि वो english बोलना या सुनना शुरू ही नहीं करते हैं। इसलिए दोस्तों, ग्रामर बस आपकी english को इम्प्रूव करने का एक जरिया है। जिस तरह हम बचपन में बिना ग्रामर सीखे ही पहले ही बोलना सीख गए थे, उसी तरह ये english भी है। आपको ग्रामर ना भी आए फिर भी आप english आसानी से बोलने लग जाओगे। इसलिए दोस्तों, बोलना और सुनना शुरू करो, फिर बाद में आप ग्रामर भी पढ़ सकते हो, क्योंकि ग्रामर आपके english को सही तरीके से बोलने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो दोस्तों, आपको अगर अभी ग्रामर नहीं भी आती है फिर भी आपको ये सारे टिप्स फॉलो करना है और धीरे धीरे आप english बोलना ज़रूर सीख जाओगे। क्योंकि कहा जाता है ना कि सक्सेस अचानक से नहीं मिलती, इसके लिए मेहनत और प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप कंसिस्टेंट रहोगे और हर रोज़ english बोलना और सुनना शुरू करोगे। तो दोस्तों, अगर आप आज से ही english बोलना शुरू करने वाले हो तो कमेंट में स्टार्ट टुडे लिखो और ये भी बताओ कि आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए और साथ में ये वीडियो अपने उन सारे दोस्तों और भाई बहनों को शेयर कीजिए जो english बोलने से डरते हैं। और दोस्तों, हमारे चैनल पे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं, उसे जाकर ज़रूर देखिए।